हेलो एवरीवन, मैं बबीता आप सबका स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आज की हमारी Recipe है सूरन की सब्जी, जिसे Jimikanda भी कहते हैं। तो Jimikanda की sabji बनाने के लिए मैंने लिया है Jimikanda. आप देख सकते हैं मैंने कितना Jimikanda लिया है। तो मैं इसको एक कुकर में एक सीटी आने तक हल्का सा उबाल लूँगी ताकि इसका छिलका निकल जाए और बहुत आसानी से कट जाए। फिर इसके बाद मैं इसे इस तरह से काट कर धूप में एक घंटे के लिए सुखाने के लिए रख दूँगी। सूखने के बाद हमारा Jimikanda किस तरह से हो जाता है। तो अब चलिए हम अपनी Recipe बनाना स्टार्ट करते हैं। हमारा Jimikanda बिल्कुल तैयार है बनने के लिए। Jimikanda की sabji बनाने के लिए मैंने लिया है दो प्याज। प्याज को मैंने इस तरह से काट लिया है। मैंने अमचूर लिया है क्योंकि मैं यहाँ पर दही का यूज़ नहीं करूँगी तो मैं अमचूर डालूँगी। और मैं कुछ सूखी मिर्च ली हूँ जो तड़के में काम आएगा हमारे अभी। उसके बाद मैंने लिया है लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है और करी पत्ता लिया है। करी पत्ता की जगह आप तेज पत्ता भी ले सकते हैं। और टमाटर को मैंने एक कटोरी लिया है इस तरह से पीस कर। कढ़ाई बहुत अच्छे से गर्म हो गई है तो मैं इसमें डाल दूंगी Jimikanda और इसको थोड़ा सा पका लूँगी। सारी ये Jimikanda को मैं इसी तरह से डाल देती हूँ और उसे अच्छे से पका लेती हूँ। इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, इसे हमें तब तक पकाना है जब तक इसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए। तो अब इसका कलर हल्का हल्का चेंज होने लग गया है तो अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसका कलर आया है। तो अब ये पूरी तरह से बनकर तैयार है तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। सारे Jimikanda को प्लेट में निकालने के बाद हमें गैस का फ्लेम मीडियम में कर देना है ताकि सारी Jimikanda निकालने के बाद फ्लेम मीडियम में रहे। और इसी में हम अपना तड़का लगाएंगे। तो मैंने डाल दिया है इसमें सूखी मिर्च, जीरा, करी पत्ता और प्याज। और अब इसे हमें थोड़ा कुछ देर तक पका लेना है जब तक प्याज का कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए। देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो गया तो अब इसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी कुछ देर पका लेते हैं क्योंकि जो अदरक लहसुन का कच्चा स्वाद है ना वो चला जाएगा कुछ देर पकाने से। देख सकते हैं अदरक लहसुन प्याज बहुत अच्छे से पक गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। नमक डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच मिर्च। मिर्च मैंने पहले भी डाला है इसलिए मैं यहाँ पर कम मिर्च डाल रही हूँ। मिर्च डालने के बाद हम डाल लेंगे यहाँ पर हल्दी। हल्दी मैंने एक चम्मच डाला है।
अब हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारा ये मसाला जलेगा नहीं। और अब हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। फिर सारी चीज़ों को एक बार बहुत अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स कर लेने से मसाला हमारा नीचे जलेगा नहीं। अब ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। मैंने एक कटोरी टमाटर डाला है। आप टमाटर के यदि नहीं डालेंगे तो यहाँ पर दही भी डाल सकते हैं। और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाला और टमाटर बहुत अच्छे से मिक्स हो रहा है। और इसे थोड़ा देर, कुछ देर हम पका लेते हैं। हल्का सा पक जाए फिर हम इसमें डालेंगे अमचूर। अमचूर डालकर भी इसे हम कुछ देर अच्छे से पका लेते हैं। सारे मसाले, अमचूर, टमाटर सब अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और अच्छे से पक जाएंगे। मसाले और टमाटर बहुत अच्छे से पक गए हैं। इसे हमें और थोड़ा सा सुखाना है। मसाले बहुत अच्छे से सूख गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे Jimikanda. और Jimikanda डालने के बाद इसे बहुत आराम से मसालों के साथ कुछ देर पका लेते हैं। कांदा डालने के बाद हमें सारे मसालों को इस तरह से मिला लेना है और इसे पाँच मिनट के लिए पका लेना है। मसाला और Jimikanda बहुत अच्छे से पक गया है, एकदम परफेक्ट पक गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे पानी और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी डालकर हम इसको बहुत अच्छे से एक उबाल आने तक पका लेना है। जी हमारी बहुत अच्छे से पक गई है। अब हम गैस को कर लेंगे बंद और इसमें धनिया पत्ता डालकर इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं। बिल्कुल देसी तरीके से हमारी Jimikanda की sabji बनकर तैयार है। यदि आपको Recipe अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें।